आखिरकार कई बार लॉन्च डेट रद्द होने के बाद सबसे शक्तिशाली स्पेस टेलीस्कोप लॉन्च हो गया। nasa, ई एस ए और सी एस ए यानी कैनेडियन स्पेस एजेंसी के द्वारा बनाया गया James Webb space telescope अपने पूर्वज hubble space telescope से भी ज्यादा पावरफुल और सेंसिटिव है। हबल से भी ज्यादा एक्यूरेट डेटा पाने के लिए इसे अर्थ सन एल टू के पास हेलो ऑर्बिट पर प्लांट किया जाएगा। नाइनटीन नाइंटी सिक्स से ही इसके ऊपर काम चल रहा था और कई लॉन्च डेट डिले होने के बाद आखिरकार पच्चीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को गयाना स्पेस सेंटर से लॉन्च कर दिया गया। लॉन्च के दौरान यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा डेवलप किया गया powerful heavy lift space launch vehicle Ariane पाँच का सहारा लिया गया। James Webb space telescope का नाम जेम्स ई वेब के नाम पर रखा गया है, जो नाइनटीन सिक्सटी वन से नाइनटीन सिक्सटी एट तक nasa के एडमिनिस्ट्रेटर रह चुके हैं। वैज्ञानिकों को hubble space telescope के जरिए काफी सारे एक्सोप्लैनेट्स, गैलेक्सी और ताराओं के बारे में जानकारी मिली, लेकिन तुलनात्मक छोटे मिरर और गर्म इंफ्रारेड टेलीस्कोप फैसिलिटी होने पर hubble space telescope में काफी लिमिटेशंस थे, मगर जेम्स वेब टेलीस्कोप में काफी बड़े प्राइमरी मिरर का उपयोग किया गया है। इससे महाकाश में काफी गहराई तक नजर रखा जा सकेगा। hubble space telescope ने अपने कार्यकाल में कई सारे अननोन फैक्ट्स दुनिया के सामने रखे, लेकिन जितने दिन बीतते गए space science में काफी तरक्की कर ली है। अब तो अर्थ बेस्ड टेलीस्कोप से भी डीप स्पेस साइंस में कई खोज कार्य चलते रहते हैं, तो उस दौर में हबल से भी तेज स्पेस टेलीस्कोप जरूरी हो पड़ा था। Finally James Webb space telescope के सहारे मिलियंस ऑफ दूरी में स्थित तारों और गैलेक्सीज के बारे में और गहराई से स्टडी किया जा सकेगा। हमारे इस एपिसोड में जे एस डब्ल्यू टी यानी James Webb space telescope के बारे में इन शॉर्ट और सरल प्रकार से बोलने की कोशिश कर रहे हैं। अब आते हैं टेलीस्कोप के इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में जो काफी इंपॉर्टेंट हैं। पहला है N I R C A M, जहां इंफ्रारेड कैमरा लगे होंगे। नियर इंफ्रारेड कैमरा वाले इस इंस्ट्रूमेंट में कोरोनाग्राफ्स लगे होंगे जो तारों से आ रहे तेज लाइट्स को रोक देगा। इससे तारों के चारों ओर हो रहे चीजों को परखने में आसानी होगी। दूसरा है नियर इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोग्राफ। ये इंस्ट्रूमेंट टेलीस्कोप से दिखाई देने वाले ऑब्जेक्ट्स के टेम्परेचर, मास और केमिकल कॉम्पोजिशंस के बारे में सटीक डेटा कलेक्ट कर पाएगा। तीसरा है मिड इंफ्रारेड इंस्ट्रूमेंट, जो एक कैमरा एवं स्पेक्ट्रोग्राफ का कॉम्बिनेशन है। इस इंस्ट्रूमेंट से कॉमेट, एस्टेरॉइड्स और दूर के गैलेक्सीज के बारे में डिटेल्ड Images लिया जा सकेगा। और चौथा है फाइन गाइडेंस सेंसर या near infrared imager and slitless spectrograph. ये भी एक्सोप्लैनेटों के बारे में स्टडी के दौरान हेल्प करेगा। देखा जाए तो हबल और जेम्स वेब इन दोनों स्पेस टेलीस्कोप में डिफरेंस ज्यादातर अत्याधुनिक इंस्ट्रूमेंट और ऑर्बिट करने वाले पाथ पर है। फ्यूचर में स्पेस साइंस को पॉपुलर और डिटेल स्टडी कराने में James Webb space telescope इतिहास रचने वाला है। धन्यवाद।